भजन सहिता अध्याय 28, हे यहोवा, मैं तुझी को पुकारूंगा, हे मेरी चट्टान, मेरी सुनी अनसुनी न कर, ऐसा न हो कि तेरे चुप रहने से मैं कब्र में पड़े हों के समान हो जाओ, जो पाताल में चले जाते हैं, जब मैं तेरी दोहाई दू और तेरे पवित्रस् उठाओ, तब मेरी गिरगिरहर की बाते सुन ले, उन्दुष्टों और अनर्थकारियों के संग मुझे न घहसित, जो अपने पड़ोसियों से बाते तो मेल की बोलते हैं, परंतु रधे में बुराई रखते हैं, उनके कामों के और उनकी करनी की बुराई के अनुसार उनस नहीं करते, इसलिए वह उन्हें पचाड़ेगा और फिर न उठाएगा, यहोवा धन्य है क्योंकि उसने मेरी गिरगड़हर को सुन लिया है, यहोवा मेरा बल और मेरी ढाल है, उस पर भरोसा रखने से मेरे मन को सहयता मिलती है, इसलिए मेरा मन प्रफुलित है और मैं गिर उसका धन्यवाद करूंगा, यहोवा उनका बल है, वह अपने अभिशक्त के लिए उद्धार का द्रुढ़ गढ़ है, हे यहोवा अपनी प्रजा का उद्धार कर और अपने निजभाग के लोगों को आशिश दे, और उनकी चर्वाई कर और उन्हें सम्हाले रहा